सो भी द्रेसिंग रिभूब करें टो डीज पहले आपको रान परस्टा सरजरी हुआ था सो सरजरी के बाद कितना तकलिफ हो अको? सरजरी के बाद एक दिन थोड़ा सा तकलिफ हुआ, थोड़ा सा स्वेलिंग हुआ था साइट में लेकिन उसके बाद कल से नॉर्मल है थोड़ा सा सो यह बिपोर सरजरी था यह सा था आपको ठीक है और रिजस्ट अभी है, हमने अग्रेसिंग रिमूब किया है एक दू में अच्छा कोईबी स्वेलिंग ह हो गएर नहीं है थोड़ा सा एक दो तेख लूज ऐसा होता है नीड़ा लग गही बुच भी निया है रहेकाम परफेक्ट शिच्प आगी है तो जितना डर लगा था इतना डर लगा था वो इतना हुआ क्या नहीं इतना कुछ हुआ है थोड़ा सा स्टार्टिंग में लगा था लगिन अभी नॉर्मल मतलब कुछ ही ना तो जो पहले सर्जरी से डर पहले तो डर रहे थे ना सर्जरी से थोड़ा कि बता ने क्या होगा रिजल्ट आएगा नहीं आएगा है ना हाँ सो बहुत इच्छा हो गया है एकदम शेप भी अच्छा गया अभी आपको खड़ा होंगे तब तक यह आरफ कर दें इस से खोड़ा सा पेन और स्वेलिंग कम हो जो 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 अब ही देखो जाएगा किसे कितना शेप में चींज आ गया देखना पूरा प्लेन हो गया अभी कुछ लगी नहरा कि ऐसा है एना फेली बहुत जादा था बहुत जादा था कि आई किनेस था पर्टिक्लर ली यह रिजन पर सो जो अभी नहीं है कि सो यह स्टेंडिंग बोजिशन में है बिफोर इस टाइप का था आपका इस सब आपके बिफोर हैं देखिए कितना सारा फैट और ग्लेंट ता दूरिंग सर्जरी है कि इस बिफोर आपके यह इंडिटली आफ्टर तू डेज यह है ठिक है थोड़ा सा स्वेलिंग रहेगा तोड़ा सा ब्रूजिज रहेगा बाकि कोई भी प्रोब्लम निए कोई भी स्वेलिंग नीए कोई भी कलेक्शन नीए और एकदम अच्छी से शेप आ ठिक है तो यह तू देज आफ्टर का रिजल्ट है, आफ्टर गाहने को मेस्टे सरजरी, ठीक है? तो अभी पहले वाले दिखाया है तो अभी में कितना फरक नजरा रहा है? मतलब पूरा अलगी है, मतलब याद है? अलगी हो गया है? पहले वाले याद आता था? याद आया है, कैसे याँ पे जो था बल्स था याँ पे? याँ पे मतलब अग्दम आगे थाओ अभी अभी अच्छा लग रहा है, शेप? याँ अभी याँ प्लेन हो गया इना? याँ वी दिरे ओर ये थोड़ा स्वेलिंगे, तो अपना नॉर्मल शेप और भी बहत रहा है ठीके? अभी अभी शेप्टम याँ, अग्याँ जो बहुत जाद अदा पेन बगेरे कुछ निया ना? नहीं, पेन नहीं कुछ है, बीच में थोड़ा सा, नॉर्म की थोड़ा सा है, बाकी कुछ नहीं है, ठीक